नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल success2u पर। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंतर्गत बात करेंगे जो भी हमारे बीए तृतीय वर्ष यानी कि BA last year 3rd year के छात्र हैं उनके लिए वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करेंगे हिंदी साहित्य के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में। आप सभी के जानकारी के लिए बता दें, जो भी बीए तृतीय वर्ष यानी कि लास्ट ईयर 3rd year वाले छात्र हैं जिनको 2023 में इस बार परीक्षा देनी है, उनके लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है। लेकिन ख़ास तौर पे मैं आपको बताना चाहूँगा फिर से कि 3rd year में यानी तृतीय वर्ष में पर सब्जेक्ट के 3 पेपर होते हैं। ए, मतलब कि मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर में आपको एक 18 अप्रैल को पेपर देना जा-, जाना पड़ेगा, एक 27 को और एक 30 को, ऐसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो 3 पेपर होते हैं पर सब्जेक्ट के, वो चाहे आपका हिंदी हो, सोशोलॉजी हो, पॉलिटिकल साइंस हो या फिर अदर कोई सब्जेक्ट हो, ठीक है। तो जानते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, ठीक है। तो ये आज की इस वीडियो हम बात करेंगे तृतीय प्रश्न पत्र के बारे में यानी कि थर्ड, अ, पेपर के बारे में, जिसका नाम है prayojan mulak Hindi। तो prayojan mulak से जुड़े आप सभी की परीक्षा में क्वेश्चन आने वाले हैं थर्ड पेपर में। तो इसमें कौन-कौन से क्वेश्चन आएंगे जानते हैं। पहला क्वेश्चन है कि ध्यान सुनिएगा, लिखा है कि prayojan mulak भाषा किसे कहते हैं। भाई सिलेबस यानी कि प्रश्न पत्र का ही नाम है prayojan mulak के बारे में बताइए। तो सबसे पहले आपको इसकी परिभाषा जानना जरूरी है। इसका उत्तर आपको लिखा है कि भाषा को लोग पढ़ते, लिखते और समझते हैं। जैसे कोई भी भाषा हो, हिंदी हो, इंग्लिश हो, ठीक है, उसको लोग पढ़ते भी हैं, ठीक है, और, अ, लिखते भी हैं और समझते भी हैं, ठीक है। लेकिन जब किसी प्रयोजन विशेष के लिए किसी भाषा का प्रयोग किया जाता है, किस चीज़ के लिए, प्रयोजन विशेष के लिए, ठीक है, किसी भाषा का प्रयोग किया जाता है, तो, अ, भाषा के इस प्रायोगिक रूप को prayojan mulak भाषा कहते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आप prayojan mulak, अ, जो भाषा है इसका अर्थ लिखेंगे। तो आपको इसकी परिभाषा समझ में आ गई होगी, I hope, ठीक है। अब इसके उद्देश्य के बारे में पढ़ेंगे। ये क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएगा, तय है, अभी से रट लीजिए, चाहे आप 10 दिन बाद रटें, चाहे अभी से अपने एग्जाम की तैयारी कर लें, ये प्रश्न आएगा, 100% गारंटी है। क्वेश्चन नेक्स्ट है कि prayojan mulak Hindi के उद्देश्य बताइए। तो भाई उद्देश्य, महत्व, ठीक, विशेषताएं, ये सारे कंपलसरी क्वेश्चन हैं जो कि prayojan mulak स-, प्रश्न पत्र का ही नाम है, तो इससे जुड़े प्रश्न आएंगे ही आएंगे, तय हैं। तो prayojan mulak Hindi के उद्देश्य बताना, तो उत्तर में लिखना है prayojan mulak Hindi Hindi की नवीनतम उद्देश्य परक विधा है। इसके माध्यम से पत्राचार, भाषा, कंप्यूटिंग, अ, पत्रकारिता, संपादन कला, मीडिया लेखन तथा अनुवाद आदि के विविध क्षेत्रों का परिज्ञान विद्यार्थी को कराया जाता है। इसका ज्ञान प्राप्त करने के उपरांत व्यक्ति विभिन्न प्रयोजनों की सिद्ध में समर्थ हो जाता है। यानी इसका उद्देश्य मुख्य होता है कि जैसे कि आप कोई पत्राचार कर रहे हैं, मतलब मीडिया लाइन में जा रहे हैं, ठीक है, पत्रकार बन रहे हैं, ठीक है, उसमें भी इसका यूज होता है। भाषा कंप्यूटिंग में मतलब कि कंप्यूटर लैंग्वेज में, ठीक है, कंप्यूटर के क्षेत्र में।
पत्रकारिता आपको मैंने बता दिया। संपादन के क्षेत्र में मान लिया आपने कोई प्रकाशन कर रहे हैं, ठीक है, कोई भी बुक लिख रहे हैं, ठीक है। और मीडिया लेखन के क्षेत्र में आप सभी को मालूम है कि जो एडवर्टाइजमेंट होते हैं, मीडिया होती है, ठीक है, जो पत्रकार होते हैं, ठीक है, जो न्यूज़ आप लोग देखते हैं, ठीक है, मीडिया, तमाम मीडिया होती हैं अलग अलग, ठीक है, अपने अपने क्षेत्र में सभी अच्छा करते हैं और उसकी जानकारी इसी के प्रयोजन मूलक हिंदी के अंतर्गत ही आता है, ठीक है, यहीं से सारी जानकारी ली जाती है, इसके अंतर्गत ये बताया जाता है जो मीडिया लेखन में आता है, ठीक है, तथा अनुवाद आदि के विविध क्षेत्रों का परिज्ञान विद्यार्थी को कराया जाता है। अनुवाद मैंने कल डिस्कस किया था, ट्रांसलेशन, ठीक है, ट्रांसलेट, ठीक है, आदि क्षेत्रों में इसकी जानकारी दी जाती है। इसी का मुख्य उद्देश्य है प्रयोजन मूलक हिंदी का, ठीक है। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामाजिक पत्र किसे कहते हैं। जानकारी आपको होनी चाहिए कि सामाजिक पत्र किसे कहते हैं। तो सबसे पहले इसका उत्तर सिंपल भाषा में समझ लेते हैं। लिखा है कि गैर सरकारी पत्र व्यवहार को सामाजिक पत्राचार कहते हैं। गैर सरकारी, ठीक है, एक सरकारी होते हैं, एक गैर सरकारी जो पत्र होते हैं, ठीक है, उन्हीं को हम सामाजिक पत्राचार कहते हैं, ठीक है। इसके अंतर्गत वे पत्रा, ठीक है, पत्रादि आते हैं जिन्हें लोग अपने दैनिक जीवन के व्यवहार में लाते हैं। दैनिक जीवन का मतलब आप समझ रहे हैं ना, पर डे, ठीक है, रोज़ाना। इस प्रकार के पत्रों में अनेक रूप से प्रचलित हैं, जैसे संबंधियों के पत्र नंबर एक पे है, जैसे संबंधियों के पत्र, दूसरा बधाई पत्र, शोक पत्र, परिचय पत्र, निमंत्रण, विविध पत्र। संबंधियों के पत्र मतलब कि जैसे कि कोई संबंध मान लीजिए हमारे मामा हैं, हमारे मौसा हैं, या फिर कोई रिलेशन रिलेटिव का है, ठीक है, तो उसको कोई पत्र दे रहे हैं बधाई का, मान लीजिए किसी का बर्थडे है, किसी का कोई अन्य उसका मतलब कि प्रोग्राम है उसके घर पे, या फिर प्रोग्राम होने वाला है, तो उसको बधाई पत्र दे सकते हैं, ठीक है। और शोक पत्र आप सभी को मालूम है, किसी की सडनली डेथ हो जाती है, ठीक है, या किसी कारणवश से। परिचय पत्र आप सभी को मालूम है, अगर किसी को किसी चीज़ को इंट्रो कराना है, जैसे कि ए, मेरा नाम संदीप है और मैं मान लीजिए किसी को, मान लीजिए एक एग्जाम्पल के तो रूप में मैं आपको बता दे रहा हूँ, हाँ हाँ चलिए मुख्यमंत्री को बता दे रहा हूँ, मुख्यमंत्री के एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि मुख्यमंत्री तो हम उनको जानते ही नहीं है, ठीक है, तो हम अपना परिचय उनको बताएँगे लिख के या फिर मैनुअल या फिर अपने वॉइस से, ठीक है, तो वो एक प्रकार का पत्र हो जाएगा, ठीक है, जिसको हम परिचय पत्र बोलते हैं, ठीक है। मैं आपको नहीं जानता हूँ तो मैं पत्र लिखूँगा कि मैं ये, मेरा नाम ये है, मैं यहाँ रहता हूँ और मेरा जो काम है वो क्या है, अपने बारे में बताना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया परिचय पत्र। निमंत्रण पत्र आप लोगों को मालूम है कि जो शादी विवाह होते हैं और भी अन्य जो कार्यक्रम होते हैं, ठीक है, उसमें निमंत्रण पत्र दिया जाता है। और इसी तरह विविध पत्र भी इसके अंतर्गत आते हैं। तो ये रहे सामाजिक पत्र के प्रकार, जो कि आपको याद रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में आने के पूरे चांस है। नेक्स्ट क्वेश्चन के सरकारी पत्र किसे कहते हैं, ध्यान से सुनिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है।
राष्ट्र के कार्य को सुचारू रूप से चलाने के लिए एक सुसंगठित सरकार की आवश्यकता होती है। जैसे कि राष्ट्र के कार्य को सुचारू रूप से, यानी कि जो देश है, ठीक है, अपना देश है इंडिया, भारत, ठीक है, इसको चलाने के लिए एक सुसंगठित सरकार की ज़रूरत होती है। जैसे कि मान लीजिए हमारे प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, नरेंद्र मोदी जी, ठीक है, तो अपने देश को चलाने के लिए एक सरकार की आवश्यकता होती है, जो कि आप सभी को मालूम है कि पूरे आल इंडिया में है ही, ठीक है, वो है मोदी जी की सरकार भाजपा, ठीक है। यह सरकार कार्य या सरकार कार्य संचालन की सुविधा के लिए अनेक कार्यालय खोलती है, यानी कि मान लीजिए किसी का किसी का काम है, किसी का मेडिकल का काम है, किसी की पढ़ाई का काम है, ठीक है, किसी का परिवहन के काम है, ठीक है, जो किसी का नगर निगम का काम है, यानी कि बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं, तो हर डिपार्टमेंट के लिए अलग-अलग गवर्नमेंट ने कार्यालय खोले, ठीक है, तो अलग-अलग कार्यालय ओपन किए हुए हैं, ठीक, खोलती है। ये कार्यालय देश के कोने कोने में एक छोर से दूसरे छोर तक फैले होते हैं, यानी कि जो कार्यालय होते हैं वो हर देश के कोने में अलग-अलग, मतलब कि स्थापित हुए होते हैं, ठीक है, और इन सब का आपसी संबंध पत्रों द्वारा स्थापित होता है, यानी कि किसी भी कार्यालय, किसी भी ऑफिस को एक दूसरे से कांटेक्ट करना है, एक दूसरे को कोई किसी बात को कहना है, ठीक है, तो वो पत्रों के माध्यम से स्थापित होता है। शासकीय कर्मचारियों अथवा अधिकारियों द्वारा एक कार्यालय विभाग से दूसरे कार्यालय अथवा विभाग को लिखे गए पत्र शासकीय पत्र अथवा सरकारी पत्र कहलाते हैं। मतलब कि एक कार्यालय से दूसरे कार्यालय को किसी शासकीय, मतलब कहने का मतलब ये है किसी का काम के लिए एक अधिकारी दूसरे, मतलब कि एक ऑफिस का कर्मचारी दूसरे ऑफिस के कर्मचारी को एक पत्र लिखता है, ठीक है, तो उस पत्र को उस पत्र को शासकीय पत्र अथवा सरकारी पत्र के नाम से जानते हैं या फिर कहलाता है। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृष्ठांकन का आशय स्पष्ट कीजिए, इतना इंपॉर्टेंट नहीं, आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। पल्लवन की परिभाषा दीजिए। पल्लवन का अर्थ आपको बताना ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पल्लवन का अर्थ विस्तार करना होता है। डॉक्टर द्वारका प्रसाद सक्सेना के शब्दों में सूत्र रूप में या संक्षेप में व्यक्त भाव या विचार के विस्तार को पल्लवन कहते हैं। बस इतना याद रखेंगे, आएगा तो अति लघु उत्तरीय में आएगा, ज़्यादा लॉन्ग में क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में आपको जानना जरूरी है कि संक्षेपण देते हुए उसकी प्रमुख चार विशेषताएं लिखिए। तो सबसे पहले संक्षेपण की परिभाषा जानते हैं। डॉक्टर महेंद्र चतुर्वेदी के शब्दों में संक्षेपण किसी अवतरण अथवा किसी प्रपत्र अथवा किसी एक विषय पर लिखे गए अनेक प्रपत्रों या पत्रों आदि के सार तत्व अथवा मूल विषय को कम से कम शब्दों में प्रस्तुत करने की कला है, ठीक है। और इनकी जो विशेषताएं हैं वो आप लोगों के समक्ष निर्मित हैं। चार विशेषताएं हैं। पहला है मूल सार, दूसरा है क्रमबद्धता, तीसरा है संक्षिप्तता और चार है स्पष्टता। मूल सार का मतलब होता है मतलब कि किसी भी चीज़ को अच्छे से एक्सप्लेन करना, ठीक है, किसी चीज़ को अच्छे से मूल सार मतलब पूरा का पूरा डिटेल में लिखा हो, ठीक है, और क्रमबद्ध तरीके से मतलब कि सीरियल वाइज हो, one two three point wise, ठीक है। संक्षिप्तता का मतलब होता है कम शब्दों में, यानी कि कम से कम, और अस्पष्टता का मतलब आप लोग समझते हैं कि साफ सुथरा होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, ठीक है। तो ये चार विशेषताएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पत्र लेखन की विशेषताएं, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसका भी ध्यान रखेंगे। पत्र लेखन की क्या-क्या विशेषताएं होनी चाहिए, मतलब कि अगर आप कोई लेटर लिख रहे हैं तो अच्छे से अच्छी चीज़ उसमें क्या होनी चाहिए जिसके अगले इंसान को अच्छे से समझ में आ जाए, क्या-क्या उसमें विशेषताएं होनी चाहिए। पहला तो स्पष्टता, यानी कि सही सही लिखना होना चाहिए। दूसरा सहज होना चाहिए, मतलब कि इजी लैंग्वेज में होना चाहिए, ठीक है। एकान्वित मतलब कि एक अलग तरीके से होना चाहिए। और दूसरा यथार्थता है, तीसरा संक्षिप्तता है, और चौ छठवां आपका हो जाएगा स्वपूर्णता है, सातवां हो जाएगा शालीनता है, और आठवां हो जाएगा प्रभात्मकता है, और नौवां हो जाएगा मौलिकता। तो ये आपको कुछ विशेषताएं हैं, नौ इसमें दी गई हैं। आप अगर जानकारी आपको याद हो सके तो आप नौ पढ़ लीजिएगा, अदरवाइज इसमें से कुछ तो आपको पढ़ ही लेना कम से कम चार से पाँच, ठीक है। आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टिप्पणी और टिप्पणी में अंतर बताइए। टॉप लेवल का क्वेश्चन है, परीक्षा में आने के पूर्ण चांस है। इसका उत्तर आपको लिखना है कि टिप्पण नाम लेते ही टिप्पणी का संस्मरण हो होना स्वाभाविक ही है। लोग भ्रमवश टिप्पणी और टिप्पण को एक ही मान लेते हैं, जबकि इन दोनों में पर्याप्त अंतर है। टिप्पणी वह ठीक है अभियुक्त है जो किसी भी विचाराधीन पत्रों के निस्तारण के लिए लिखी जाती है, और टिप्पण का प्रयोग टिप्पणी लिखने की प्रक्रिया के लिए होता है, ठीक है। अर्थात टिप्पण लिखने की कला या प्रक्रिया का नाम है। और डॉक्टर ईश्वर दत्तशील के अनुसार जिस प्रकार संक्षेप करने की कला संक्षेपण, विस्तार करने की कला विस्तारण कहलाती है, उसी प्रकार टिप्पणी लेखन की कला टिप्पण कहलाती है, या फिर ये भी कहा जा सकता है, यो भी कहा जा सकता है। तो आप इस प्रकार इसका उत्तर लिख सकते हैं। टिप्पणी और टिप्पणी ये प्रश्न परीक्षा में आने के पूरे चांस है, और आएगा भी तो आप तैयार कर लीजिएगा इसका उत्तर अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इंटरनेट किसे कहते हैं। अच्छे से आप सभी को मालूम है, आज की दुनिया में किसी को इंटरनेट और नेटवर्क के बारे में बताने की आवश्यकता नहीं, सब लोग इंटरनेट चलाते हैं, सबको अच्छे से मालूम है। और यहाँ पर आपको उत्तर लिखना है कि इंटरनेट विश्व का एक विशालतम कंप्यूटर नेटवर्क है, ठीक है। नेटवर्क एक ही प्रकार की वस्तुओं का संजाल है। संजाल का अर्थ होता है एक ही प्रकार के दो या दो से अधिक वस्तुओं का आपस में मेल या फिर एक दूसरे से आपस में मिले हों, उसे हम कहेंगे इंटरनेट, ठीक है, या फिर उसे ही हम कहेंगे नेटवर्क। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर लिखेंगे।
इंटरनेट किसे कहते हैं? और इंटरनेट आप आप सभी चलाते हैं, अच्छे से लिख सकते हैं, कोई मुझे ज़्यादा एक्सप्लेन करने की आवश्यकता नहीं इस क्वेश्चन का उत्तर, ठीक है। और बाकी आप जितना बना सकते हैं बना के लिख सकते हैं, आपको पूरे नंबर लिए जाएंगे, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में मैंने टेन क्वेश्चन इंक्लूड किए थे जो कि टॉप लेवल के हैं। अगर आप तैयार करके जाएंगे तो दो तीन प्रश्न इस परीक्षा से फंस जाएंगे, तो करीब पंद्रह से अट्ठारह नंबर आपके पक्के हो जाएंगे। जल्द ही हम आप लोगों के लिए और भी क्वेश्चन आंसर लेकर आएंगे। बस आप लोग कमेंट में बता दीजिएगा कि और भी कौन से सब्जेक्ट का आपको टॉप टेन क्वेश्चन चाहिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।